अब इसी के साथ ही मैं लेक्चर ख़त्म करने वाला हूँ, लेकिन आपको एक लास्ट ऑप्शन बता के, which is called spatial data. Spatial data बस ये आखिरी है। Spatial data ऐसा डेटा होता है, आखिरी मतलब आज के दिन का आखिरी, हमारी सीरीज चल रही है। Spatial data ऐसा डेटा है, ये जो स्पेशल लिखा है इसका मतलब है स्पेस, ठीक है। अब इसकी डेफिनेशन देखते हैं, डेफिनेशन देखते हैं। The data, ऐसा data, data that has a geographical और spatial component, that has a geographical, graphical और स्पेशल कंपोनेंट। यानी कि आपके डेटा में जब टाइम आया था आपने उसे बोल दिया टाइम सीरीज का डेटा। अब अगर उसके अंदर स्पेस आ जाएगी तो उसको हम बोलेंगे, यानी कि जियोग्राफिकल या स्पेशल कंपोनेंट आ जाएगा, उसको हम बोलेंगे Spatial Data. इसकी एग्जांपल मैं आपको बता देता हूं। जब आप डिफरेंट किस्म की लोकेशंस को मैप के ऊपर पिन करते हैं कि ये है जी फलां जगह, ये फलां जगह, ये फलां जगह, ये फलां जगह, इसको मैं बोल देता हूँ से फॉर एग्जांपल फैसलाबाद, ये हो गया लाहौर, ये हो गया Karachi. So whatever it's we are showing on map, this is called spatial data. तो लोकेशन ऑन मैप जो है ये हमारा Spatial Data है। और जो सेकंड है हमारे पास, इसी तरीके से आप regions in geographical information system, यानी कि gis का जितना भी डेटा है आपका, वो सारा के सारा स्पेशल एनालिसिस के अंदर आता है, Spatial Data के अंदर आता है। तो इसी वजह से जब आप कोई ऐसे डेटा को एनालाइज करेंगे, इसको बोलेंगे geo spatial analysis, spatial analysis. अगर आप लोकेशन वाइज किसी डेटा को एनालाइज कर रहे हैं, और अगर आप स्पेस के ऊपर कर रहे हैं यानी कि gis data को एनालाइज कर रहे हैं, तो आप gis data के लिए डिफरेंट किस्म की Spatial Data एनालिसिस टेक्निक्स को यूज़ करेंगे। ठीक है जी, यहाँ तक समझ आ गई है। अब आप बताएं कि आपने जो अभी तक पिछली सीरीज़ तक सीखा है, क्या वो इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं, यानी कि पिछले लेक्चर जो आपने सीखे हैं आपको उसमें से क्या-क्या आता है। Please write down in the comment section.